Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए आठ गुना Profit. आप देख के हैरान होने वाले हो यार, ये कौन सा स्टॉक है आठ गुना Profit. आपके लिए ये छुपा हुआ स्टॉक हो सकता है, लेकिन अगर आप रेगुलर व्यूअर हो तो इस स्टॉक से हमने आपको एक बार इस स्टॉक के दर्शन जरूर करा दिए होंगे। क्यों? क्योंकि ये स्टॉक आज से नहीं, पिछले कुछ महीनों से अपनी करेक्शन एरिया में है और वो करेक्शन कभी भी रिजॉल्व होने की हमने लास्ट इसी महीने ही बात करी थी और आज जो रिजल्ट आया है वो बहुत ही धमाकेदार रिजल्ट है। आठ गुना Profit, मतलब कोई स्टॉक इतना Profit दिखा सकता है। अब आप ये सोचोगे भाई आठ गुना Profit दिखाया है तो ये स्मॉल कैप का स्टॉक होगा, छोटे स्टॉक्स इस तरह से बड़े जंप दिखाते हैं Profit में। अगर आप ऐसा सोच रहे हो तो बिल्कुल सही सोच रहे हो आप। अब देखिए स्टॉक के डिटेल में चलते हैं। इस स्टॉक के सबसे पहले Profit को देखिए, ये Profit, ये सारी फिगर लाख में है, छह करोड़ से सीधे इस बार अड़तालीस करोड़ है, नहीं है आठ गुना, ये तो आपको दिख गया। अब स्टॉक की बात करते हैं, रिजल्ट को डिस्कस करेंगे डिटेल में। कंपनी का नाम क्या है? Sharda क्रॉप केम लिमिटेड, यानी कि ये एग्रोकेमिकल केमिकल सेक्टर की एक कंपनी है Sharda क्रॉप केम। ढाई हजार करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है, Debt Free Stock है। अब तक Profit में थोड़ा सा ग्रोथ नहीं दिख रहा था, अब ग्रोथ आपको देखने को मिल रहा है। सेल्स ग्रोथ जबरदस्त है, कोई कमी नहीं है। कंपनी डिविडेंड भी देती है। बुक वैल्यू 160 के आसपास की है। अर्निंग पर शेयर काफी अच्छा है, जिसके हिसाब से मुझे पी रेशियो बहुत ही बेहतरीन, हर बारह रुपए पे आपको एक रुपए कमा के दे रहा है, तो आप कहोगे ये तो बहुत ही बढ़िया भाई। ये है Sharda क्रॉप केम। अब चलते हैं रिजल्ट पे। रिजल्ट कब आया, कैसे आया, वो तो हम देखेंगे। देखिए सबसे पहले जैसे हम रिजल्ट की बात कर रहे थे तो रिजल्ट कब आया, तीन बज के चौंतीस मिनट पे ये रिजल्ट अपडेट हुआ मार्केट में। ये बीएसई इंडिया की वेबसाइट है जो मैं देख पा रहा हूं। और रिजल्ट कैसा रहा, अब रिजल्ट को देखिए कैसा रहा। इन नंबर्स को देखिए, ये कंसोलिडेटेड नंबर्स है, सारी फिगर लैक्स में मैं आपको करोड़ में कन्वर्ट करके बताने की कोशिश करूंगा। इस क्वार्टर में और पिछले साल क्वार्टर में क्या डिफरेंस यहाँ पे रहा। ऑलमोस्ट अगर आप इस नंबर को देखते हो तो ये 394 कितना हो गया, ये ऑलमोस्ट 394 करोड़ का ये नंबर जो है वो पिछले साल दिसंबर का है। इस बार ये नंबर हो गया 503 करोड़ का, समझ रहे हो इस बात को, 503 करोड़ का। तो सीधे सीधे मोर देन 100 करोड़ का रेवेन्यू में आपको फर्क देखने को मिल रहा होगा। कहोगे अच्छी बात है भाई, ये तो पॉजिटिव बात है। एक्सपेंसेस में भी आपको जंप देखने को मिल रहा है, 377 करोड़ से 425 करोड़ के आसपास तक एक्सपेंसेस भी गए हैं। Profit बिफोर टैक्स, अब बात आती है Profit बिफोर टैक्स की। पिछले साल मात्र 17 करोड़ का Profit बिफोर टैक्स था, क्योंकि भाई रेवेन्यू भी कम था, एक्सपेंसेस कम थे तो रेवेन्यू भी कम था, तो डिफरेंस इतना ही। लेकिन इस बार ये 17 करोड़, क्योंकि Profit बढ़ा है, देखिए 503 करोड़ है, 425 करोड़ का आपका यहाँ पे एक्सपेंस भी लगा है, तो उसके बावजूद भी जो कंपनी के पास बचा है वो 77 करोड़ रुपए का Profit बिफोर टैक्स बच गया, जो कि पिछले साल मात्र 17 करोड़ का था। 17 करोड़ से 77 crore, that is a massive number मैं कहूंगा। अब net profit for the period देखिए, कितना था? सिक्स करोड़ का, क्योंकि यहाँ पे कुछ टैक्स एक्सपेंसेस भी थे ग्यारह करोड़ के आसपास, तो सिक्स करोड़ बचा कंपनी के पास। लेकिन इस बार कंपनी ने कमाई की है तो टैक्स भी दिया है ट्वेंटी नाइन करोड़ के आसपास का, उसके बावजूद कंपनी के पास बचते हैं forty eight crore, which is more than eight times of last year. अब कहोगे यार ये तो बहुत अच्छी बात है। अभी मैं आपको और डिटेल में लेके जाऊंगा ना, जब एग्रोकेमिकल की या नॉर्मल केमिकल कौन से सेगमेंट में ज़्यादा चीज़ें रेवेन्यू जनरेट हुआ उनकी भी बात करेंगे। बट आप ओवरऑल देखिए net profit for the period, अब आपको थोड़ा सा लग रहा होगा भाई ये तो बहुत ही धमाका कर दिया इस कंपनी ने, बहुत ही अच्छा कर दिया। लेकिन अर्निंग पर शेयर देखिए जरा, अर्निंग पर शेयर से आपको माइन्यूट डिटेल मिल जाती है कि भैया मोटा मोटा क्या हुआ है। देखिए बिल्कुल बारीक भी एक शेयर पे कितनी कमाई हुई है, साठ पैंसठ पैसे की कमाई थी, सिक्सटी, सिक्सटी फाइव पैसा पर शेयर, जो कि इस बार है फाइव पॉइंट थ्री फाइव पैसा। ये जो अर्निंग पर शेयर यहाँ पे आप देख पा रहे हो ना, न केवल इसके फंडामेंटल में सुधार करेगी बल्कि कंपनी के शेयर प्राइस को भी काफी ऊपर उछालेगी। यहाँ पे देखिए, अब ये तो आपने जो पिक्चर देखी वो पिक्चर है प्रॉफिटेबिलिटी की। अब थोड़ा सा और ड्रिल डाउन करके, क्योंकि कंपनी जो है केमिकल सेक्टर की, और केमिकल सेक्टर है चाहे वो स्पेशलिटी केमिकल, एग्रो केमिकल, आपने देखा होगा खासकर स्पेशलिटी केमिकल पे हमारा मेजर फोकस रहता है, लेकिन ये है एग्रो केमिकल। अब एग्रो केमिकल सेक्टर में शारदा क्रॉपकॉम का अगर मैं देखूं यहाँ पे, तो एग्रो सेक्टर का जो रेवेन्यू है उसमें भी जंप है, नॉन एग्रो सेक्टर का रेवेन्यू इसका कम आता है उस पर भी जंप है, लेकिन एग्रो सेक्टर का मेजर रेवेन्यू थ्री कितना तीन सौ ग्यारह करोड़, पिछले साल कितना था तीन सौ ग्यारह करोड़ और इस बार कितना है चार सौ दो करोड़। तो जो मेजर जंप है नाइन्टी करोड़ के आसपास का वो एग्रोकेमिकल का। नॉन नॉन एग्रोकेमिकल में ये कम है, बट फिर भी इकहत्तर करोड़ से इक्यानवे करोड़, बीस करोड़ का डिफरेंस है। अगर परसेंटेज वाइज देखोगे तो नॉन एग्रो में बढ़िया परसेंटेज आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि बीस करोड़ है, सत्तर करोड़ का बीस करोड़ आप परसेंटेज निकाल लीजिए देखिए। और उसी तरीके से मेजर जो चंक है मैं कहूँगा वो किससे आया है, देखिए एग्रो एग्रोकेमिकल से आपका अमाउंट में और परसेंटेज में देखोगे नॉन एग्रोकेमिकल, ये डिटेल आपने देखी। अब इसकी और डिटेल में बात करते हैं। ये तो हमने सारी डिटेल इसकी देखी। अगर मैं यहाँ पे शारदा क्रॉपकॉम की डिटेल आपको दिखाऊं तो पिछले कुछ टाइम में जो होल्डिंग है म्यूचुअल फंड की वो तो 17% के आसपास है। फॉरेन पोर्टफोलियो निवेशकों ने थोड़ा होल्डिंग अपनी कम करी थी दिसंबर में, अभी भी आप देख रहे हो कि थोड़ा सा माल और बेचा गया है। रिटेल निवेशकों की बात करो तो बहुत कम रिटेल निवेशक इस स्टॉक को जानते हैं, मात्र बीस हज़ार, बट हम आपके लिए ये स्टॉक पहले ही लेके आ चुके हैं। ये देखिए, ये स्टॉक हम लेके आए थे आपके लिए जनवरी आठ को, debt free chemical stock to buy now, portfolio stock multibagger stock जनवरी आठ का। क्यों लेके आए थे? क्योंकि हमको सिचुएशन थोड़ा सा यहाँ पे डिफरेंस दिख रहा था कि भैया बड़ी रैली आई है, अभी करेक्शन इन प्रोग्रेस है, कभी भी भागने की तैयारी हो सकती है, और ये वो चार्ट है देखिए, इसलिए हम इसको आपको जनवरी आठ को ही ले आए थे। अब आपको कह रही तो बहुत ही बढ़िया बात दिख रही है यहाँ पे, तो बड़ी रैली के बाद करेक्शन इन प्रोग्रेस दिख रहा है। जैसे जैसे ये लेवल पार होगा तो आपको फिर इम्पल्स अभी भी देखिए, अब कल रिजल्ट है तो कल सुबह सुबह ही, क्योंकि मार्केट की कंडीशन अभी थोड़ा सा स्टेबल नहीं है, मार्केट ऑलरेडी पीक पे है, तो इन पीक पे आके छोटे शेयर्स तो फिर भी आपको कई बार पॉजिटिव भागते हुए नजर आते हैं, लेकिन बड़े शेयर्स में ऐसा होता है कि ज़्यादा इन पूरा उस परसेंटेज लेवल का गेन के लिए बहुत मोटी इन्वेस्टमेंट चाहिए होती है, और मार्केट की कंडीशन अगर डाउन होती है तो बड़े शेयर इतना आपको रिएक्शन नहीं दिखाते, छोटे शेयर में तो थोड़ा बहुत भी किसी ने खरीदा तो वो भाग जाता है। तो ये देखिए करेक्शन अभी इन प्रोग्रेस है, ये इंपल्स थी, ये करेक्शन इन प्रोग्रेस है, जो आज से नहीं बल्कि पिछले चार पाँच महीनों से इन प्रोग्रेस है। अब आया है धमाके वाला नतीजा। ये धमाके वाला नतीजा बहुत सारे लोग कहेंगे ये स्टॉक को कहाँ लेके जाएगा भैया, ये जो अप जो डाउन ट्रेंड था कंप्लीट 2018 से इस स्टॉक में आया था, उस डाउन ट्रेंड को कि देखिए आप, वो डाउन ट्रेंड के दिन खत्म हो रहे हैं, उस डाउन ट्रेंड में बदलाव आ रहा है। बिल्कुल आप देखिए अब तक स्टॉक ने हमें लोअर हाई बना के दिए थे, बिल्कुल लोअर हाई आप देख पा रहे होंगे, हर बार लोअर हाई लोअर लो की सीरीज थी, लेकिन इस बार चीज़ें बदलेंगी और जैसे जैसे ये लेवल क्रॉस होगा 320 का, मैं फिर से रिपीट करूंगा तो आपको इस स्टॉक के दिन बदलते हुए ऑलरेडी आपको नज़र आ रहे हैं। इतनी बड़ी गिरावट, ये स्टॉक 560 के लेवल से 80 रुपये के लेवल तक आ गया। मिड कैप और स्मॉल कैप के स्टॉक में ये एक दुख रहता है, ये एक डर रहता है, बट चीज़ें बदल रही है और 80 से 300 का सफ़र ये ऑलरेडी तय कर चुका है, लेकिन असली सफ़र अभी बाकी है, क्योंकि प्रॉफिटेबिलिटी तो अभी दिखी है, तो असली सफ़र अभी बाकी है। जो पहली रैली आई थी वो तो बस क्या थी, झांकी। अब देखिए एक्चुअल जो मूवमेंट आपको देखने को मिलेगा वो पोस्ट 320 देखने को मिलेगा। फिलहाल बेस की फॉर्मेशन आप स्टॉक में देख पा रहे हो, but this is just monthly chart. Now we will just go to the weekly chart and will let you know what is happening here. तो देखिए भाई, पहली बार बुलिश क्रॉस बनाया है 2017-18 के बाद। आपको हमेशा हम कहते हैं, फिर से कहेंगे, बुलिश क्रॉस के बाद correction and resolution of that correction is the most important part. And you can just see here, ये देखिए किस तरीके से ये करेक्शन रिजॉल्व हो रही है। और उस रेजोल्यूशन के साथ साथ मैं ये कहूँगा ऊपर 200 की लाइन है वीकली पे जो कि टच होगी, इसको पार करेगा तो और बढ़िया पॉजिटिव। देखिए इस, इस बार इससे पहले अगर अप्रैल 2019 में भी देखें तो कोशिश जरूर हुई थी बुलिश क्रॉस वीकली पे बनाने की, बट बना नहीं था। मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि पिछला हाई क्रॉस होना चाहिए। लास्ट टाइम पे पिछले हाई के पास स्टॉक का अप ट्रेंड से डाउन ट्रेंड से अप ट्रेंड में जाना ना बहुत इंपॉर्टेंट है अगर हम सोच रहे हैं पॉजिटिविटी का। देखिए जरा सिचुएशन देखिए, down trend, this is called down trend and you know the know the definition of down trend. और for down trend to be resolved what we need, we need just a starting of up trend. आप देख सकते हो यहाँ पे ये 320 का लेवल इसलिए इंपॉर्टेंट है और धीरे धीरे ये हाइज पार होते जाएंगे तो स्टॉक में आपको पॉजिटिव फील आएगा फिलहाल। बट आप मार्केट की कंडीशन देखिए अभी के टाइम पे जो मैं कहता हूँ ना risk management is the top priority task for you, वो इसीलिए कहता हूँ कि always always prefer risk management, चाहे शॉर्ट टर्म की इन्वेस्टमेंट हो लॉन्ग टर्म की इन्वेस्टमेंट। तो चलिए अब मैं अगर यहाँ पे सोच रहा हूँ कि 320 का ये लेवल पार हो तो मेरा क्या है stop loss, long term investment के लिए ये मेरा स्टॉप लॉस है, इससे नीचे नहीं, क्योंकि अभी जो ये एरिया है ये बेस फॉर्मेशन है, 230 के आसपास का ये लेवल है, ये मेरा यहाँ पे जो मैं कहूँगा वीकली या फिर डे मंथली के बेसिस में ये मेरा यहाँ पे रिस्क मैनेजमेंट एरिया रहने वाला है। तो फिलहाल वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं करते तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। And thank you, thank you for watching the video.